omshanti. बाबा कहते हैं बच्चों को रोज मुरली सुनना चाहिए। तो रोज मुरली क्यों सुनना चाहिए? आज हम सुनेंगे dadi janki के विचार। मुरली वाशिंग मशीन का काम करती है, जिससे आत्मा रूपी वस्त्र साफ हो जाता है। ज्ञान की डिपार्टमेंट अलग है, योग की डिपार्टमेंट अलग है। ज्ञान योग दोनों बहन भाई हैं। बाप अविनाशी ज्ञानदाता है, परंतु ज्ञान कहता है योग युक्त रहने के लिए ध्यान दो। योग से पवित्र रहने की शक्ति आ जाती है, लेकिन निरंतर योगी बनने के लिए सदा अपने को यात्री समझो। यात्री हूँ तो जहाँ जाना है वह बुद्धि में याद रहता है। यात्रा पर कई नियम बने हुए होते हैं, उसको पालन करना पड़ता है। यात्रा सफल हो, पीछे बुद्धि न जाए। पीछे बुद्धि जाना अपशगुन है। इसलिए भारत में यह भी रिवाज है, कोई दूर देश में जाने वाला होता है तो बुलाते नहीं हैं, अपशगुन मानेंगे, तो हमारी बुद्धि भी पीछे न जाए, कोई बुलाए भी नहीं। बाबा कहते हैं तुमको घर जाने की बहुत खुशी है। तुम जानते हो इतनी करोड़ों आत्माएं सुखधाम में नहीं होंगी, सब आत्माएं शांति धाम में होंगी, तो हम सुखधाम में रहेंगे। थोड़ा टाइम शांति धाम में रहकर सुखधाम में आ जाएंगे। हमको ड्रामा के इस राज का पता है। पाँच हजार वर्ष का चक्र बुद्धि में अच्छी तरह से बैठा हुआ है। हम देवता कुल की आत्माएं सतयुग में आने वाली हैं, इसलिए अपने को सुधार रहे हैं। एक तरफ बाबा अच्छी तरह से गुह्य से गुह्य पॉइंट सुनाकर पढ़ा रहा है, साथ साथ दिव्य गुण संपन्न बने उसके लिए शिक्षा देकर समझा रहा है। हमें पवित्र बनकर शांति धाम में जाना है। तो वापस ले जाने के लिए बाबा ने जो ड्यूटी ली है उसके लिए पावन बना रहा है। जब सतो प्रधान पावन बनेंगे तो सतो प्रधान सृष्टि में आएंगे। बाबा कहते बच्चे शरीर का भान छोड़ दो। जो बहुत काल से सर्विसेबल हैं उनको बाबा याद कर करंट देता है, वह याद पहुंचती है। जो बच्चे बाबा की याद में रहते हैं उन्हें बाबा भी सकाश करंट व सर्च लाइट देते हैं। अंदर बाबा सकाश अर्थात सूक्ष्म बल दे रहा है, सर्च लाइट भी दे रहा है। जैसे चारों ओर लाइट ही लाइट है। एक ज्ञान की लाइट मिली है, फिर बाबा अपनी सर्च लाइट देता है, जिससे पुराने सब हिसाब किताब खत्म होते जाएं। बाबा अपनी सर्च लाइट से पूरा पावन बना रहा है, फिर करंट भी दे रहा है तो अशरीरी बन जाते हैं।
इतना हम बाप को प्यार से याद करने वाले हैं, तो बाबा का इतना प्यार पाने के हम अधिकारी हैं। उसमें बहुत दुआएं भरी हुई हैं। बाप का प्यार हमारे लिए शक्ति बन जाता है। ज्ञान धन है, प्यार शक्ति है। बाबा इतनी अविनाशी ज्ञान धन देता है। जिन रत्नों से हम खेलते हैं, यहाँ संस्कार मिलाएंगे तो वहाँ रास करेंगे। सारा दिन बुद्धि में यहाँ और वहाँ की याद है। पूरा भविष्य बाबा की नज़रों के सामने है। ऐसे हम बच्चों की नज़रों में भविष्य है। भविष्य नज़रों में आता है तो पुरुषार्थ अच्छा चलता है। नंबर अच्छे लाना है तो पढ़ाई अच्छा पढ़ते हैं। पढ़ाने में भी पढ़ाई है। हमारे इस स्कूल में बंडर है। बाबा कहता है सुबह को पढ़ो, बुद्धि में अच्छी तरह धारण कर, फिर शाम को पढ़ाओ। पढ़ने और पढ़ाने में कभी सुस्त नहीं रहो। बाबा नित्य नई पॉइंट्स देता है, बड़े शौक से पढ़ते हैं। बाबा की पॉइंट कभी रिपीट नहीं होती। बाबा सदा भिन्न शब्दों में, भिन्न रहस्यों में पढ़ाता है। बाबा अंदर से रस भी भरता है। ऐसी पढ़ाई पढ़ते पढ़ते बुद्धि शुद्ध होती जाती है। मुरली सुनते जाते हैं, ब्रेन वॉश होता जाता है। यदि वॉश नहीं होगा, कचरा भरा होगा तो ज्ञान कैसे बैठेगा? बाबा कहते हैं मैले कपड़ों को सटका लगाता हूँ तो कपड़े फट जाते हैं। बाबा अच्छा धोबी है। विश्वास चाहिए कि यही धोबी हमारी आत्मा का कपड़ा साफ कर सकता है। कई बार अनुभव होता है वॉशिंग मशीन का काम मुरली कर रही है, स्वच्छ बना देती है। सच्चाई क्या है उसको परखने की शक्ति आ जाती है। झूठ क्या है उससे गिलानी आ जाती है। हमारी किससे गिलानी नहीं है, झूठ से है। हम सच्चे बाबा के बच्चे झूठ बात नहीं करेंगे। लोभ, मोह और देह अभिमान के कारण झूठ बोलते हैं, पाप करते हैं। कभी भी हमारे अंदर ये कमजोरी का शब्द नहीं निकल सकता कि लाचारी है। हमको अपने पाप काटने हैं। भक्ति मार्ग में भले काशी करवट खाते हैं, किया हुआ पाप नाश होता है, लेकिन आगे पाप न करें यह नहीं होता। यही ज्ञान और भक्ति का फर्क है। भक्त भगवान को याद बहुत करते हैं, परंतु देह अभिमान नहीं छूटता, सूक्ष्म विकार नहीं जाते। हमारे सूक्ष्म विकार खत्म होते जाते हैं। योग बल से हम पावन बनते जा रहे हैं। अब हमें पाप करने का कोई संकल्प ना आए, यदि आए तो खबरदार रहना। बाबा कहता था बच्चे अंदर संकल्प भले आए, कर्म में नहीं आना। अभी बाबा कहता है संकल्प में भी ना आए, संकल्प आया तो कर्म में भी आ जाएगा। संकल्प आया तो पुराने संस्कार उनको साथ देंगे।
पुराने संस्कार खत्म नहीं हुए हैं। अपने को चेक करना है, पुराने संस्कार बदलकर दैवीय संस्कार बने हैं। ऐसी संस्कार वाली आत्मा को अगर संकल्प आता है तो खतरा समझना चाहिए। संकल्प को भी लूज नहीं छोड़ना है। इसमें ज्ञान काम करता है। अपने संकल्पों को शुद्ध बनाना, बाबा से स्नेह मजबूत रखना, बाबा अपनी पावर अपनी शक्ति देकर पूरा पावन बनाकर अपने पास बिठा ले। हमारा सच्चा पुरुषार्थ है, दिल है तो बाबा सच्चे पुरुषार्थी को मदद देता है। बाबा जानता है ड्रामा में नूंदा हुआ है, लेकिन हमें दिन रात सकाश देकर करंट देकर पुरुषार्थ कराता है। कितनी मेहनत करता है। सदा हिम्मत रखकर बाबा से मदद खींचो। सब संग तोड़ एक संग जोड़ूं, यह मेरा काम है। पक्के निश्चय से डोर मजबूत रखो। हमारा निश्चय बाबा का बल। बेगरी पार्ट में बहुत बच्चे बाबा को छोड़कर गए, संग के रंग देह अभिमान के कारण। भगवान का घर छोड़कर कहाँ जाएंगे, यह ख्याल नहीं आया। एक संग निश्चय बुद्धि बनाता है, दूसरा संग संशय बुद्धि बनाता है। निश्चय बुद्धि में कितना बल है, कितनी बाबा की मदद होती है। वह दिन भी अति प्यारे हैं। सच्ची दिल से सेवा करने वाले को बाबा की बहुत मदद मिलती है। नाम की कामना ना कर भगवान का नाम वाला हो। श्वास संकल्प जहाँ तक जाते हैं सफल होता जाए, उसमें बहुत मदद है। बाबा ने कहा, जितनी ज्ञान की लाइट माइट मिलती है तो लगता है यही लाइफ है। फिर अंदर से आता है सबको ऐसी लाइफ मिले, सदा खुशनसीब समझने की लाइफ। जो भी जिस प्रकार की सेवा करता है भविष्य अपने कर्मों अनुसार जमा करता है, लेकिन बाबा तुरंत खुशी देता है, बल देता है। बाबा भविष्य के लिए नहीं रुकता, बड़ी खुशी होती है, बल मिलता है, योग लग जाता है, यह प्रत्यक्ष फल है। गीता में है, यह ज्ञान योग तुमको प्रत्यक्ष फल देने वाला है। और कोई इच्छा नहीं रखो, निष्कामी रहो। बाबा छोड़ता नहीं, बहुत देता है, लेकिन बच्चे लेते नहीं हैं और और कामना रखते हैं। बाबा सूक्ष्म तो उसी घड़ी दे रहा है। हम अच्छा संकल्प रखते हैं तो बाबा खुशी और बल देता है। बाबा के बच्चे अनुभवी हैं, इस अनुभव को बढ़ाते जाना चाहिए। ईश्वरीय परिवार के स्नेह का अनुभव को बढ़ाना चाहिए। उस अनुभव को याद करो, बाबा के घर में कितना अच्छा अनुभव पाया है। उन अनुभवों को याद करते करते देवता मूर्त बन रहे हैं।
हमारा अनुभव ही कहता है उपराम होते होते एंजल बन जाएंगे। विवेक ज्ञान समझ अनुभव कहता है हम बन जाएंगे, परंतु कांटों के जंगल में कोई कांटा ना लग जाए, पुरुषार्थ में रुक ना जाएं, अपने को संभाल कर चलें। मंजिल ऊंची है, परंतु संभलते संभलते पार पहुंचना है। खेवनहार खिवैया बहुत होशियार है, उसके कदम पर कदम उठाते चलो। अपने विश्वास को चेक करते रहो कि कितना मजबूत है। विश्वास कम हो नहीं सकता। विश्वास कदम कदम पर आगे बढ़ाता है, अनुभवी बना देता है। विश्वास से अनुभवी बन जाते हैं। बाबा का प्यार इतना लो जो वह प्यार की करंट अशरीरी बना दे। अच्छा, omshanti.